फ्रेंड्स, हम आज बात करने वाले हैं ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी में BA, BSc, BCom part third का जो Exam होने वाला है 2020 में, उसका एग्जामिनेशन प्रोग्राम जारी कर दिया गया। चलिए हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं सभी सब्जेक्ट के बारे में कि आपका Exam कब है। ऑनर्स, जनरल और वोकेशनल कोर्स सभी का जो दो हज़ार बीस में Exam होने वाला है उसका प्रोग्राम जारी कर दिया गया। फ्रेंड्स, प्रोग्राम बताने से पहले जिन लोगों का प्रैक्टिकल है उसके बारे में बता दूं। फ्रेंड्स, 22 जनवरी से Exam जो प्रैक्टिकल का होगा वो होगा और 3 मार्च से आपका जो Exam है वो होगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। उससे पहले जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे नीचे दिए लाल निशान पर क्लिक करके, ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको आपके मोबाइल तक आसानी से मिलता रहे। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। जैसे देखेंगे ग्रुप ए में साइकोलॉजी और केमिस्ट्री है, तो ग्रुप ए वाले फ्रेंड्स का जो Exam होगा, पहला Exam तीन तीन दो हज़ार बीस को फर्स्ट शिफ्ट में, जो कि 10 बजे सुबह से 1 बजे तक होगा। और दूसरा Exam जो पेपर सिक्स होगा ग्रुप ए का, छः तीन दो हज़ार बीस को होगा, फर्स्ट शिफ्ट में ही होगा, जो कि फर्स्ट शिफ्ट में ही चारों पेपर है। तो चलिए जो आपका छठा पेपर है दूसरा Exam वो छः तीन दो हज़ार बीस को होगा और तीसरा Exam जो पेपर सातवां है आपका चौदह तीन दो हज़ार बीस को होगा। और ग्रुप ए का जो आपका लास्ट ऑनर्स पेपर का Exam है अठारह तीन दो हज़ार बीस को होगा, जो पहले ही शिफ्ट में होगा। और आपका जीईएस जो है, जैसे कि साइकोलॉजी आर्ट्स में आता है, केमिस्ट्री साइंस में आता है, उसका जीईएस जैसे कि आर्ट्स सब्जेक्ट का अगर देखेंगे जनरल कोर्स साइंस कॉमर्स का जो जीईएस Exam होगा जो दूसरे शिफ्ट में इक्कीस तीन दो हज़ार बीस को फाइनल Exam हो जाएगा। तो चलिए अब आगे हम बात करते हैं। जैसे आर्ट्स वाले का GS honours group E F में से जो आते हैं उनका चौबीस तीन दो हज़ार बीस को होगा, लेकिन ग्रुप ए, ए और बी आर्ट्स और जनरल का जीईएस तेईस तीन दो हज़ार बीस को होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, इससे पहले ऑनर्स पेपर का पहले डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद इसको सही से डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी लोगों का Exam पहले भी छूट गया है और छूट जाता है हमेशा, तो इसको हम डिटेल से चर्चा करेंगे। उससे पहले सभी ग्रुप का Exam बता दे रहा हूँ फ्रेंड्स।
जैसे ग्रुप बी का एग्ज़ाम, ग्रुप बी में history, Urdu, A I H and C, Sanskrit. तो फ्रेंड्स अब अपने ग्रुप वाले लोग ध्यान देंगे। ग्रुप वाले लोग का एग्ज़ाम, पहला एग्ज़ाम तीन तीन दो हज़ार बीस को दूसरे शिफ्ट में होगा, जो कि दो बजे से पाँच बजे तक होगा। और ग्रुप बी का दूसरा एग्ज़ाम जो होगा, जो छठा पेपर छः तीन दो हज़ार बीस को सेकेंड शिफ्ट में होगा। फिर ग्रुप बी का जो सातवां पेपर तीसरा एग्ज़ाम चौदह तीन दो हज़ार बीस को होगा, सेकेंड शिफ्ट में ही होगा। ग्रुप बी का लास्ट ऑनर्स का एग्ज़ाम जो होगा अठारह तीन दो हज़ार बीस को सेकेंड शिफ्ट में ही होगा। जीईएस के बारे में बाद में बात करेंगे, इससे पहले इसको बता देते हैं फ्रेंड्स अलग अलग ग्रुप का। ग्रुप सी का कॉमर्स का exam, mathematics, music, dramatics, L S W, Maithili, जो ये सभी ग्रुप सी में आते हैं। तो ग्रुप सी वाले लोग ध्यान देंगे कि ग्रुप सी का एग्ज़ाम कब कब है। तो ग्रुप सी वाले लोग जो अभी मैंने सब्जेक्ट बोला, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, अगर भूल गए होंगे तो आप वीडियो को पीछे करके देख लेंगे कि आपको ग्रुप सी में कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं। तो ग्रुप सी में चार तीन दो हज़ार बीस को पहला एग्ज़ाम होगा, जो कि पाँचवा पेपर। ग्रुप सी का दूसरा एग्ज़ाम सात तीन दो हज़ार बीस को दूसरा एग्ज़ाम छठा पेपर होगा। ग्रुप सी का तीसरा एग्ज़ाम जो सातवां पेपर सोलह तीन दो हज़ार बीस को पहले शिफ्ट में होगा। ग्रुप सी का ऑनर्स पेपर का जो होगा लास्ट एग्ज़ाम जो कि उन्नीस तीन को होगा पहले शिफ्ट में। तो फ्रेंड्स ग्रुप सी का ऑनर्स पेपर का एग्ज़ाम के बारे में बता दिए, अब जीईएस के बारे में लास्ट में सबका एक साथ बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आगे हम बात करते हैं group D, political science, physics और हिंदी। तो ग्रुप डी में जो फ्रेंड्स आ रहे हैं उसमें ध्यान देंगे। तो ग्रुप डी का जो पहला एग्ज़ाम होगा वो चार तीन दो हज़ार बीस को पहला एग्ज़ाम पाँचवा पेपर जो कि चार तीन दो हज़ार बीस को दूसरे शिफ्ट में होगा। और दूसरा एग्ज़ाम सात तीन दो हज़ार बीस को दूसरे शिफ्ट में होगा छठा पेपर। और तीसरा एग्ज़ाम सोलह तीन दो हज़ार बीस को दूसरे शिफ्ट में होगा। और जो ऑनर्स पेपर का ग्रुप डी वाले का लास्ट एग्ज़ाम है उन्नीस तीन दो हज़ार बीस को दूसरा ही शिफ्ट में होगा। तो फ्रेंड्स ये जानने की ज़रूरत है कि सबका जो एग्ज़ाम होगा, जैसे ग्रुप बी वाले का जिसका फर्स्ट एग्ज़ाम में पहला एग्ज़ाम है, सारा एग्ज़ाम ऑनर्स पेपर का पहले शिफ्ट में है या दूसरे शिफ्ट वाले का दूसरे ही शिफ्ट में सारा एग्ज़ाम है। लेकिन जीईएस में चेंजिंग हो सकता है, तो अभी बने रहें। अभी हम एक एक करके सारा डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद जीएस का फंडा क्लियर करेंगे। ग्रुप ई में देखते हैं friends, sociology, economics, zoology, home science. तो फ्रेंड्स जो लोग इस ग्रुप से बिलोंग करते हैं तो वो ध्यान देंगे। तो ग्रुप ई वाले फ्रेंड्स का जो पहला एग्ज़ाम है पाँच तीन दो हज़ार बीस को पहला एग्ज़ाम पाँचवा पेपर होगा। ग्रुप ई का दूसरा एग्ज़ाम तेरह तीन दो हज़ार बीस को छठा पेपर होगा। और ग्रुप ई का जो तीसरा एग्ज़ाम होगा सातवां पेपर सत्रह तीन दो हज़ार बीस को होगा। और बीस तीन दो हज़ार बीस को ग्रुप ई का आठवां पेपर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे हम चर्चा करते हैं। लास्ट ग्रुप बच गया, उसके बाद जीईएस और वोकेशनल कोर्स का जो बाकी रह गया उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए ग्रुप एफ में geography, art, economics, philosophy, Persian, botany, English, anthropology, तो ये सभी सब्जेक्ट ग्रुप एफ में आते हैं। तो आप ध्यान देंगे, देख लेंगे कि आपका ग्रुप एफ में कौन-कौन सा सब्जेक्ट है, किस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, वो ध्यान रखेंगे आप। ग्रुप एफ में जिन जिन सब्जेक्ट का मैंने नाम लिया वो ग्रुप एफ वाले ध्यान देंगे। ग्रुप एफ का जो पहला एग्ज़ाम होगा, जो पाँचवा पेपर, तो फ्रेंड्स आप ध्यान देंगे जो पाँचवा पेपर जो आ रहा है इसके बारे में आप समझेंगे कि पहला, दूसरा फर्स्ट पार्ट में एग्ज़ाम होता है, दूसरा, तीसरा, चौथा सेकेंड पार्ट में होता है, पाँचवा, छठा, सातवां, आठवां जो लास्ट थर्ड पार्ट में होता है। तो पहला एग्ज़ाम आपका जो पाँचवा पेपर इसमें होता है, जैसे ग्रुप एफ का पाँच तीन दो हज़ार बीस को पहला एग्ज़ाम दूसरे शिफ्ट में, दूसरा एग्ज़ाम ग्रुप एफ का दूसरे शिफ्ट में तेरह तीन दो हज़ार बीस को ग्रुप एफ का जो तीसरा एग्ज़ाम सातवां पेपर होगा सत्रह तीन दो हज़ार बीस को, और ग्रुप एफ का जो आठवां ऑनर्स पेपर का लास्ट एग्ज़ाम बीस तीन दो हज़ार बीस को होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब उसके बाद जो जनरल और वोकेशनल कोर्स के बारे में जो है उसको बता दे रहे हैं friends. Sociology, general commerce, general सातवां एंथ्रोपोलॉजी जनरल जो तीन तीन दो हज़ार बीस को होगा। इसमें कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, कोई ग्रुप वाइज नहीं है, इसमें डायरेक्ट दिया हुआ है। तो इसमें से आप देख सकते हैं जनरल और वोकेशनल कोर्स वाले लोग, इसमें आप देख सकते हैं कि आपका Exam कब कब है। तो चलिए सबसे कंफ्यूजिंग पार्ट जो जीएस का Exam का होता है तो उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं ताकि क्लियर हो जाए आपका कि कब कब आपका Exam है। देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे बड़ा कंफ्यूजिंग पार्ट है, इसलिए आप ध्यान से देख लें क्योंकि आपका Exam छूट ना पाए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इक्कीस तीन दो हज़ार बीस को जीईएस ऑनर्स, जो ऑनर्स था group A B C science commerce philosophy general. तो फ्रेंड्स, फिलोसफी जनरल और ग्रुप ए बी और सी में जो लोग बिलोंग करते हैं, आपको याद होगा कि किस ग्रुप में आपका Exam था, नहीं ग्रुप में याद है तो एक बार यहाँ पे आप देख लेंगे, जिस भी ग्रुप से आप बिलोंग करते हैं उसमें देख लेंगे, और जनरल सब्जेक्ट में आपका किस जीएस में आपका कौन सा मैच कर रहा है उसमें आपका Exam है। तो ए बी और सी ऑनर्स वाले साइंस और कॉमर्स, फिलोसफी और जनरल, ये सभी का Exam इक्कीस तीन दो हज़ार बीस को जीएस का होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे हम दूसरा बात करते हैं GES honours group D E F general course science and commerce, जो ग्रुप ऑनर्स ये सभी जो आते हैं जो डी ई एफ में हैं और जनरल कोर्स, साथ ही जनरल कोर्स का भी इसमें साइंस और कॉमर्स ऑनर्स वाले और जनरल कोर्स जो भी डी ई एफ में आते हैं साइंस और कॉमर्स सभी, तो उनका Exam सेकेंड शिफ्ट में, इधर नहीं दे करके यहाँ पे दिया गया, इसका मतलब आप समझ लेंगे सेकेंड शिफ्ट में, क्योंकि ये दोनों जो कॉलम है इसमें सेकेंड शिफ्ट का ही Exam का दिया गया हुआ, क्योंकि सेकेंड शिफ्ट में ही जनरल और वोकेशनल कोर्स का है, तो दोनों को अलग-अलग करके दे दिया गया, लेकिन शिफ्ट पाँच, दो से पाँच बजे वाले ही शिफ्ट में इनका Exam है। तो ध्यान देंगे इसमें हो या इसमें आपका सेकेंड शिफ्ट में ही है, तो आप ध्यान देंगे कि आपका किस ग्रुप में है। तो चलिए अब बात करते हैं तेईस तीन दो हज़ार बीस को जीएस का किन किन लोगों का Exam है, तो वो देखेंगे। ग्रुप ऑनर्स सब्जेक्ट में ग्रुप ए बी आर्ट्स देखेंगे फ्रेंड्स, आर्ट्स और एल एस डब्ल्यू जनरल का जो वो इसमें Exam होगा जो फर्स्ट सिटिंग में तेईस तीन दो हज़ार बीस को, और इसमें और इसमें जी एस ग्रुप सी और डी जनरल कोर्स और आर्ट्स का जो जनरल कोर्स है उनका Exam तेईस तीन दो हज़ार बीस को सेकेंड शिफ्ट में होगा।
चौबीस तीन दो हज़ार बीस को G S honours group E और एफ आर्ट्स सब्जेक्ट। तो फ्रेंड देख लेंगे यहाँ पे छोटा सा लिखा हुआ है आर्ट्स सब्जेक्ट, तो आर्ट्स वाले का ग्रुप ई और एफ, इसमें आर्ट्स सब्जेक्ट ए और बी, इसमें science and commerce group A और बी, सी, फिलोसफी, जनरल सभी का इसमें होगा एग्ज़ाम। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और जी ई एस का चार पाँच एग्ज़ाम होगा जिसमें अलग-अलग ग्रुप और जनरल कोर्स का अलग-अलग एग्ज़ाम है। साइंस और आर्ट्स का भी बटा हुआ ग्रुप ए, जैसे कुछ लोग जैसे कि ग्रुप ए देखते हैं तो वो समझ लेते हैं कि मेरा ग्रुप ए है, लेकिन यहाँ पे जनरल और साइंस कॉमर्स कुछ नहीं देखते हैं। लेकिन ग्रुप ए का दूसरे दिन भी एग्ज़ाम है, लेकिन इसमें अलग-अलग कैटेगरी बांटा हुआ, जैसे कि आर्ट्स वाले, जनरल वाले, जनरल वाले और साइंस कॉमर्स वाले, तो अलग-अलग बिल्कुल बटा हुआ। ध्यान से रख देखेंगे फ्रेंड्स कि आपका एग्ज़ाम छूट ना पाए। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं। center list भी आ गया फ्रेंड्स, लेकिन center list मैं स्लाइड कर दे रहा हूँ एक बार इस वीडियो में, उसको मैं बताऊँगा नहीं क्योंकि आपके एडमिट कार्ड पे ज़रूर आ जाएगा center list, जो सेंटर आपका जहाँ Exam पड़ेगा। तो जाते जाते आप सब्सक्राइब करना ना भूलेंगे फ्रेंड्स, ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको आपके मोबाइल तक आसानी से मिलता रहे। तो चलिए एक बार स्लाइड इसको भी कर दूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले करके आप फिर से देख सकते हैं, कंफ्यूजन दूर कर सकते हैं। ये रहा center list,
किसी घर पे जाकर दे देंगे।
जे के एस कॉलेज लहरियासराय, उसमें जो जितने कॉलेज है वो सभी का इस साइड दिया गया हुआ। इस कॉलेज में ये सभी कॉलेज का सेंटर पड़ा है, तो आप देख सकते हैं जिसमें आपका सेंटर जिस कॉलेज से पड़ा है। जैसे आर के कॉलेज मधुबनी है, तो आर के कॉलेज मधुबनी में ये सभी कॉलेज का सेंटर पड़ा है, तो आपका देख सकते हैं कि कौन सा कॉलेज इसमें बिलोंग करता है।
ठीक है बच्चे का ही।
तो चलिए फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।